Delhi police crime branch के स्पेशल टास्क फोर्स ने दिल्ली के जसोला के एक गोदाम में रेड करके करीबन पाँच सौ सत्तर किलो लाल चंदन की लकड़ी बरामद की, जिसकी कीमत करोड़ों में बताई जा रही है। ये गोदाम अमित वर्मा नाम के एक शख्स ने किराए पर ले रखा था और सूत्रों के हवाले से पता चला है कि अमित वर्मा दार्जिलिंग का रहने वाला है। अब आपको बता दें, इस लाल चंदन की अंतर्राष्ट्रीय बाजार में काफ़ी ज़्यादा डिमांड है। पुलिस के मुताबिक ये लाल चंदन कर्नाटक से तस्करी कर दिल्ली लाया गया था और फिर इसको नेपाल के रास्ते चाइना भेजा जाना था, लेकिन पुलिस ने इससे पहले ही रेड मारकर इनको गिरफ्तार कर लिया। पुलिस अब इनके बाकी साथियों की तलाश में जुटी है। आइए सुनते हैं क्या कहना है क्राइम ब्रांच के डी सी पी डॉक्टर राम गोपाल नायक का।
हमारे क्राइम ब्रांच के स्पेशल टास्क फोर्स एक अच्छी कामयाबी हासिल की है। आप सब जानते हैं, पिछले साल उनतीस सितंबर को इसी टीम ने एक बहुत बड़ा इंटरनेशनल red sandalwood smuggling का रैकेट रैकेट बस्ट किया है और उसमें four point five eight tons red sandalwood बरामद की गई है और तीन लोगों को, तीन जो red sandalwood smuggling कर रहे थे, इनको गिरफ्तार किया गया है।
अगर आपको हमारी ये खबर जानकारीपूर्ण लगे तो हमारे Facebook page Punjab Kesari Delhi को लाइक कीजिए और अगर आप ये वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल punjab kesari Delhi को सब्सक्राइब कीजिए। प्रतीक शर्मा के साथ संजय वर्मा की ये रिपोर्ट।